बच्चे पॉटी करने से पहले हमें कुछ संकेत देते हैं जिससे हमें पता चलता है कि बच्चे को पॉटी आई है। अगर हम उन संकेतों को नहीं समझ पाते हैं तो बच्चा या तो पैंट में पॉटी कर लेता है या घर में कहीं पे भी पॉटी कर लेता है। तो हम कैसे जानें कि बच्चे को पॉटी आई है, चलिए इसके बारे में हम बात करते हैं। आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि बच्चे के पॉटी के क्या-क्या साइन होते हैं, कैसे बच्चे बताते हैं कि उनको पॉटी आई है। अगर हम उन संकेतों को समझ लेते हैं तो हमारे लिए ये बहुत ज़्यादा आसान जर्नी हो जाती है और बच्चे को भी हमें सिखाने में काफ़ी ज़्यादा आसानी रहती है। वैसे मैंने पॉटी ट्रेनिंग के ऊपर ऑलरेडी दो तीन वीडियोस बना दिए हैं, अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो आप इस वीडियो के बाद उस वीडियो को भी जरूर वॉच करिए। चलिए बताते हैं क्या-क्या साइन होते हैं, बच्चे कैसे साइन देते हैं, कैसे वो बताते हैं, हमें कैसे संकेत देते हैं जिससे हमें पता चलता है कि बच्चे को पॉटी आई है। तो जो पहला संकेत है वो है गैस पास करना। जब आपका बच्चा बहुत ज्यादा गैस पास कर रहा हो तब आपको समझना है कि इसको पॉटी आई है। दूसरा जो साइन है वो है बच्चा लाल मुंह कर लेता है। लाल मुंह करने के बाद कुछ ऐसे करके प्रेशर सा बनाएगा, उससे आपको समझना है कि बच्चे को पॉटी आई है। तीसरा जो साइन है वो है कि बच्चे खड़े हो जाते हैं और दोनों हाथों को फ्लोर पे रख लेते हैं, मतलब आधा बैठा हुआ सा वो हो जाते हैं और जिससे वो आराम से पॉटी कर पाते हैं। तो ये अगर बच्चा आपका कर रहा है तो आपको समझना है कि बच्चे को पॉटी आई है। अगला जो संकेत है वो है कि अगर आपका बच्चा आपका कुर्ता दुपट्टा खींच खींच के बाथरूम की तरफ ले जा रहा हो या उस आपको नहीं समझ में आ रहा है कि ये क्यों ले जा रहा है, लेकिन आप अगर चले जाएंगे तो, तो आपको समझना है कि इसको पॉटी आई है या इसको टॉयलेट जाना है, इसलिए ये मुझे खींच कर ले जा रहा है। ये संकेत बच्चे देते हैं। अगर हम ध्यान देते हैं तो हमारे लिए ये जर्नी बहुत ज्यादा आसान हो जाती है। अगला जो संकेत है वो है कि आपको देखते देखते एक टक बच्चा आपको देखता रहेगा और वैसे ही पॉटी कर लेगा। वो कुछ भी नहीं, कोई भी एक्टिविटी नहीं करेगा, कोई भी टॉय नहीं पकड़ेगा, जैसा खड़ा है वैसा ही खड़ा रहेगा, एक टक देखता रहेगा और पॉटी कर लेगा। अगर आप उसको टोकते हैं तो बच्चा एकांत में जाके कहीं कॉर्नर में छुप के जाके करके आ जाता है, या फिर वो पैंट में कर लेता है या डायपर में कर लेता है, या अगर उसने कुछ भी नहीं पहना है तो वो उसी जगह पे कोने में जाके कर लेता है। अगला जो संकेत है वो है कि बच्चा अगर आपका कहीं पे गया हुआ है, कहीं इधर उधर गया है और आपको लग रहा है ये काफी देर हो गई है, आया नहीं है, तब आपको समझना है कि उसको पक्का पॉटी आई होगी, तभी वो इधर उधर छुपा छुपा घूम रहा है। क्योंकि जब हम बच्चे को टोकते हैं कि आपको यहाँ पॉटी करनी चाहिए, आपको ये करना चाहिए, जब हम उसको समझाने की कोशिश करते हैं तो वो समझने से बचता है और इसलिए बच्चा एकांत में जाके फिर पॉटी करता है। मेरा बच्चा क्या करता था, जल्दी जल्दी चलना स्टार्ट कर देता था जब उसे पॉटी आती, तो काफी दिन तो हो गए मुझे समझे हुए कि ये जल्दी क्यों चलता है, और जब तीन चार दिन हो गए तब मुझे पता चला कि ये जल्दी उसी टाइम चलता है जब इसको पॉटी आती है। तो ऐसे ही मैंने कुछ साइन बच्चे के अपने अंदर, बच्चे के अंदर देखी, उससे मुझे आइडिया लगा कि अच्छा ये ये साइन देता है बच्चा और उसको उस टाइम पे पॉटी आती है। आपको मैं एक टिप और देना चाहूंगी कि अगर आप बच्चे को पॉटी ट्रेनिंग दे रहे हैं, पॉटी ट्रेनिंग देने से पहले उसको टॉयलेट ट्रेनिंग जरूर दीजिए, ताकि उसको पता चल पाए कि टॉयलेट हमें कहाँ पे करनी है, पॉटी हमें कहाँ पे करनी है। क्योंकि जब आप उसको डायरेक्ट जैसे पॉटी ट्रेनिंग देने लगते हैं तो उसको सूसू ट्रेनिंग आपने दी नहीं है, टॉयलेट ट्रेनिंग दी नहीं है, जिससे उसको कुछ भी पता नहीं होता है और उसकी पॉटी फिर ऐसे ही निकल जाती है, वो सीख नहीं पाता है बच्चा। तो इसलिए उसे पॉटी ट्रेनिंग देने से पहले टॉयलेट ट्रेनिंग जरूर दीजिए, क्योंकि अगर उसको पॉटी आएगी और आप उसे सीट पर बैठा लेंगे तो बच्चा उस टाइम पे नहीं करेगा, रोक लेगा और पूरे दिन नहीं करेगा फिर। तो इसलिए आपको डायरेक्ट पॉटी ट्रेनिंग ना देके पहले आपको उसको टॉयलेट ट्रेनिंग, सूसू ट्रेनिंग देनी है। पहले उसका डायपर छुड़वाना है, सूसू का ट्रेनिंग देना है, उसके बाद ही पॉटी ट्रेनिंग स्टार्ट करना है। अगला जो पॉइंट है वो है कि जब आप बच्चे का टॉयलेट ट्रेनिंग या पॉटी ट्रेनिंग स्टार्ट कर रहे हैं उस टाइम पे आपको क्या करना है, डायपर को अवॉइड करना है, डायपर को बिल्कुल नहीं पहनाना है। अगर आपने डायपर पहना दिया तो बच्चों को पता चल जाता है कि डायपर मैंने पहना है, हम अपने आराम के लिए थोड़ा सा कर लेते हैं ऐसा और उसी में फंस जाते हैं। इसलिए आपको आराम से नहीं देखना है। थोड़ी सी परेशानी जरूर होती है, मेरे साथ भी बहुत हुई है। मेरा बच्चा भी पॉटी कर लेता था जब जैसे दो साल का, सवा दो साल का था, सवा दो साल पे वो सीख चुका था, दो साल का था उस टाइम पे और वो पॉटी कर लेता था, तो मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी, क्योंकि बच्चा जब बड़ा हो जाता है तो, तो थोड़ा वॉश करने में भी दिक्कत होने लगती है, और जब छोटा होता है तब तो उसको लेटे लेटे साफ कर लेते हैं। तो ऐसे ही आपको पहले टॉयलेट ट्रेनिंग देनी है, उसके बाद पॉटी ट्रेनिंग देनी है। और दूसरा पॉइंट है, जब उसको पॉटी आए तो उसको पहले सिखाना है, डायरेक्ट ऐसे जाके बैठा नहीं देना है सीट पे। अगर आप बैठा लेंगे तो उस टाइम पे वो अपना वो प्रेशर जो लगा रहा था वो नहीं लगाएगा और वो ऐसे ही चिड़चिड़ाता रहेगा पूरे दिन, क्योंकि उसने पॉटी नहीं की है, उसके पेट में अजीब सा हो रहा है, ना तो वो कुछ खाएगा और ना कुछ पिएगा और उसको बहुत बुरा लगेगा, चिड़चिड़ाता रहेगा पूरे दिन। इसलिए उसे पहले थोड़ा थोड़ा सिखाना स्टार्ट करें, एक एक स्टेप सिखाएं। अगर आप एक ही दिन में उसको पीएचडी कराने को बोल देंगे, करने को बोल देंगे तो वो नहीं करेगा। इसलिए उसको एक एक कदम आपको बढ़ाना है, एकदम से सीट पे जाके नहीं बैठा देना है कि नहीं अभी करना है, अभी करना है, अभी करो। अगर हम बच्चों के साथ ऐसा करते हैं तो बच्चे फिर डरने लगते हैं पॉटी करने से, और उससे वो क्या है कि वो अकेले में जाके और फिर पैंट में आराम से कर लेते हैं जैसे उनको करना होता है। फिर हमारे लिए तो डबल काम ही होना है। इसलिए आप एक एक स्टेप चलिए, एकदम से आपको ऊपर की सीढ़ी नहीं पकड़नी है। पहले उसको थोड़ा सा आइडिया दीजिए, उसको प्रिपेयर कीजिए, उसको मेंटली आपको प्रिपेयर करना है और खुद को भी मेंटली प्रिपेयर करना है, क्योंकि अगर उसको ही प्रिपेयर करें, खुद को अगर आपने नहीं प्रिपेयर किया तो आपको चिड़चिड़ाहट होने लगेगी, इरिटेशन होगी उसकी चीज़ों से। इसलिए बच्चों को थोड़ा थोड़ा एक एक स्टेप, जैसे आपने डायपर पहले छुड़वाना स्टार्ट किया, फिर हर घंटे में जाके आपने उसको टॉयलेट में बिठाना स्टार्ट किया, तो धीरे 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 वो वहाँ पे सुसु करने लग गया और धीरे धीरे फिर वो बताने भी लग जाएगा। जैसे जैसे बच्चा थोड़ा थोड़ा बड़ा होता है, हफ्ते दस दिन का होगा, धीरे धीरे वो ऐसे ही सीख जाएगा कुछ दिनों में ही, आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी। मेरा बच्चा भी तीन चार दिन में ही सीख गया था, कोई मुझे दिक्कत ज़्यादा नहीं हुई थी। बस थोड़ा थोड़ा एक एक स्टेप आपको बढ़ना है, लगातार ऊपर की सीढ़ी आपको नहीं लेनी है। अगर आप इन बातों का ध्यान रखते हैं तो आपका बच्चा भी एक हफ्ते के अंदर potty training ले लेगा। लेकिन आप ये मत समझना कि मेरे बच्चे ने जैसे एक हफ्ते में सीख लिया या पंद्रह दिन में सीख लिया। हो सकता है बच्चा थोड़ा कम ज़्यादा भी कर सकता है, कुछ बच्चे कम दिनों में ही सीख जाते हैं, कुछ बच्चे ज़्यादा दिन ले लेते हैं, तो ऐसा आपको नहीं करना। मैंने पहले वाले वीडियो में भी काफ़ी हेल्पफुल पॉइंट्स आपको बताए, तो इस वीडियो को बाद उस वीडियो को जरूर वॉच करिए ताकि आपको और भी बातें पता चल सके। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए।